जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका BA Semester Wala में। दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे ba 3rd year 6th semester exam 2024-25 sociology यानी समाजशास्त्र, समाजशास्त्र का पेपर टू है, ठीक है। 6th semester समाजशास्त्र का पेपर टू है। पेपर का नाम क्या है भैया? Gender and Society, ling aur samaj, ठीक है। यह भारत के सभी यूनिवर्सिटी के लिए है, ठीक है। चलिए ये क्लास वन है इसका, पेपर टू का, ठीक है। पेपर टू का क्लास वन है, ध्यान देंगे। इसमें सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव, जिनका एग्जाम सब्जेक्टिव है वो भी इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, और जिनका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे कॉलेज में वो भी इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो भी नोट्स के साथ आपको मिलेंगे, ठीक है। नोट्स मतलब इंपॉर्टेंट की, ठीक है। की को मत मिस करिएगा, जो इंपॉर्टेंट की होते हैं, क्योंकि जो मैंने फिफ्थ सेमेस्टर में आपको पढ़ाया था, ठीक है, काफ़ी जो, अ, फिफ्थ सेमेस्टर में जो नोट्स थे उसमें से की पॉइंट थे, उससे कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आए थे, ठीक है। तो 6th semester में भी ध्यान रखेंगे, की पॉइंट्स को मिस मत करिएगा, ठीक है, मिस नहीं करना है, ध्यान दीजिए। अच्छा, इसमें पहला प्रश्न क्या है आपका? लिंग स्थिरता के विकास का पहला चरण है लिंग स्थायित्व, लिंग वर्गीकरण या फिर लिंग अनुकूलता। तो लिंग स्थिरता के विकास का पहला चरण होता है लिंग वर्गीकरण, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अच्छा, की पॉइंट्स क्या है? लिंग स्थिरता के कितने चरण होते हैं आपके एग्जाम में पूछता है, तो ध्यान रखिएगा लिंग स्थिरता के तीन चरण होते हैं। कौन कौन से भैया? लिंग लेबलिंग जो दो से तीन साल की उम्र में होता है, दूसरा है लिंग स्थिरता जो चार वर्ष की उम्र में होता है, और एक होता है लिंग स्थिरता जो छः से सात साल की उम्र में होता है, ठीक है। अच्छा, इसमें लिंग स्थिरता का आखिरी घटक क्या है भैया? लिंग अनुकूलता, यह लगभग छः या सात साल की उम्र में आता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्या है आपका? लिंग विकास के बारे में कोहलबर्ग के संज्ञानात्मक विकासात्मक सिद्धांत के मुताबिक बच्चों का लिंग विकास उ-, उनके संज्ञानात्मक विकास से प्रभावित होता है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछेगा कोहलबर्ग ने क्या कहा था, तो ध्यान रखिएगा कोहलबर्ग का सिद्धांत क्या है ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। देखिए इस सिद्धांत के मुताबिक किसी व्यक्ति के लिंग को उसके जैविक लिंग के समकक्ष समझा जाता है, ठीक है, कोहलबर्ग ने कहा था, ध्यान रखेंगे। दूसरा प्रश्न क्या है आपका? लिंग स्थिरता का अंतिम घटक है। अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है लिंग स्थिरता का अंतिम घटक क्या है भैया, तो लिंग अनुकूलता लिंग स्थिरता का अंतिम घटक होता है, ठीक है, जो छः से सात साल की उम्र में होता है, ठीक है। चलिए ध्यान रखेंगे इस बात को, इसमें की पॉइंट्स को ध्यान रखेंगे। की पॉइंट्स क्या है आपका? लिंग स्थिरता का अंतिम घटक लिंग अनुकूलता है। यह क्षमता लगभग छः या सात साल की उम्र में आती है। इस उम्र में बच्चे यह जान जाते हैं कि लिंग उपस्थिति पोशाक या गतिविधि में बदलाव के बावजूद अपरिवर्तनीय होता है, ठीक है।
देखिए, लिंग स्थिरता को पहली बार उन्नीस सौ छियासठ में प्रस्तावित किया गया था। कोहलबर्ग ने तर्क दिया था कि लिंग पहचान विकास का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा बच्चे का संज्ञानात्मक विकास था। ठीक है, इन सभी की पॉइंट्स को याद रखेंगे, आपके सब्जेक्टिव टाइप और ऑब्जेक्टिव टाइप दोनों प्रश्न में हेल्प होंगे। ठीक है, चलिए तीसरा प्रश्न आपका क्या है, इन भूमिकाओं में से कौन सी भूमिका पुरुषों द्वारा निर्वाह की जाती है? प्रजनन, सामुदायिक प्रबंधन, कार्यबल की देखभाल और रखरखाव, सामुदायिक राजनीतिक भूमिका। तो जो पुरुषों द्वारा निर्वाह की जाती है, इन चारों में से करेक्ट आंसर आपका होगा सामुदायिक राजनीतिक भूमिका। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका तीसरे का। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, बहुत ही शानदार प्रश्न है दोस्तों। लैंगिक स्थिरता क्या है? लैंगिक स्थिरता होती है साथियों अपने लिंग के बारे में बच्चों की जागरूकता, सुसंगत होना और इसे लिंग श्रेणी की स्थिरता भी कहा जाता है। ठीक है, दोनों करेक्ट है आपका लैंगिक स्थिरता के बारे में, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट और सेकंड दोनों आपके करेक्ट हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर पाँच क्या है आपके, सामाजिक भूमिकाओं के कारण सौंपी जाने वाली और जैविक वृत्ति के कारण नहीं सौंपी जाने वाली विशेषताओं को क्या कहा जाता है? तो लिंग भूमिका रूढ़िवादिता कहा जाता है। ठीक है, सामाजिक भूमिकाओं के कारण सौंपी जाने वाली और जैविक वृत्ति के कारण नहीं सौंपी जाने वाली जो विशेषता होती है लिंग, लिंग भूमि भूमिका रूढ़िवादिता होती है। ठीक है, लिंग भूमि रूढ़िवादिता। प्रश्न नंबर छः आपका पूछा है, वायगोत्स्की ने प्रस्तावित किया है कि बाल विकास किसका एक उत्पाद है? सामाजिक संपर्क का, औपचारिक शिक्षा का, आत्मसातकरण और समायोजन का, या फिर अनुवांशिक कारक का। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका, सामाजिक संपर्क का। ठीक है, वायगोत्स्की ने प्रस्तावित किया है कि बाल विकास सामाजिक संपर्क का एक उत्पाद है। प्रश्न नंबर सात आपका पूछा है, कौन सा कथन लिंग के बारे में सही नहीं है? ठीक है, चार ऑप्शन दिया है और इसमें से आपको ढूंढना है कि कौन सा सही नहीं है। तीन ऑप्शन आपके सही हैं, एक ऑप्शन आपका गलत है। तो लिंग सामाजिक रूप से निर्माण किया गया है, यह करेक्ट है आपका। लिंग जैविक है, यह आपका करेक्ट नहीं है, यह सही नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका इनकरेक्ट है, यानी सही नहीं है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका, प्रश्न नंबर आठ पूछा है, स्टीरियोटाइपिंग क्या है? स्टीरियोटाइपिंग होता है साथियों किसी विशेष प्रकार के व्यक्ति या चीज़ के बारे में एक निश्चित विचार जो अक्सर वास्तविकता में सच नहीं होता है। ठीक है, चलिए अच्छा इसके बारे में मैं कुछ बताने वाला हूँ, ध्यान से देखिएगा, की पॉइंट्स को मिस मत करिएगा।
स्टीरियोटाइपिंग का मतलब है किसी सामाजिक समूह के बारे में आम लोगों के मन में बनी पारंपरिक धारणा। उदाहरण के लिए, महिलाओं से हमेशा यह अपेक्षा रहती है कि उनका व्यवहार सभ्य, परवाह करने वाला और प्यार भरा होगा। वहीं पुरुषों से अपेक्षा होती है कि वे हमेशा आक्रामक और बोल्ड रहेंगे। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों कि स्टीरियोटाइपिंग क्या होती है। ठीक है, अब आपके एग्जाम में पूछेगा तो आप लिख भी सकते हैं स्टीरियोटाइपिंग क्या होता है। इसका PDF डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करेंगे, Telegram Group का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से वीडियो के ठीक नीचे आपको PDF मिलेगी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, आपका रिवाइज भी हो जाएगा और आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। चलिए नवा प्रश्न क्या है भैया आपका, भारतीय महिलाओं को निम्न में से कौन से समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा है, बताइए। लैंगिक भेदभाव, दहेज प्रथा, घरेलू हिंसा, तो पासपोर्ट जारी करने का, ठीक है, पासपोर्ट जारी करने का समा-, अ, सामना नहीं करना पड़ रहा है। बाकी ये सभी सामना करना पड़ता है। ठीक है, घरेलू हिंसा, दहेज प्रथा, लैंगिक भेदभाव। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर 10 आपका पूछा, संस्कृति प्राप्त करने की सामान्य प्रक्रिया के रूप में शामिल किया जाता है, तो समाजीकरण, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। ठीक है, संस्कृति प्राप्त करने के लिए सामान्य प्रक्रिया के रूप में समाजीकरण को शामिल किया जाता है। प्रश्न नंबर 11 क्या भैया, निम्न में से कौन सा एक सही नहीं है। ठीक है, आपके चार ऑप्शन दिया भैया कि बोल रहा है इनमें से एक सही नहीं है, आपके तीन ऑप्शन करेक्ट हैं, एक गलत है, तो ढूंढना है। चलिए देखते हैं। लिंग सामाजिक मानदंडों पर आधारित है, ये आपका सही है। लिंग भूमिका को संशोधित नहीं किया जा सकता है, बिल्कुल नहीं किया जा सकता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ठीक है, ये जो, अ, लिंग भूमिका को संशोधित नहीं किया जा सकता है, ये कथन आपका सही नहीं है। ठीक है, लिंग जैविक नहीं है। ठीक है, अभी मैंने ऊपर पढ़ाया है आपको, लिंग जैविक नहीं है, ये भी सही है। ठीक है, लिंग भूमिकाएं अधिग्रहित की जाती हैं, ये भी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 12 क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा समाज में लिंग समानता का मानदंड हो सकता है? तो साथियों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। कक्षा 12 तक पहुंचने वाले लड़कों और लड़कियों की संख्या की तुलना जो होती है लिंग समानता का मानदंड हो सकता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न है 13 नंबर, लैंगिक के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तीन ऑप्शन आपका गलत है और एक ऑप्शन आपका सही है, ढूंढना है भैया। तो चलिए देखते हैं लैंगिक, अ, के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है। यह एक संख्यात्मक संप्रत्यय है, क्या यह सही है या फिर गलत है? तो यह बिल्कुल आपका गलत है। ठीक है, यह जैविक रूप से निर्धारित होता है, ये भी गलत है आपका। ठीक है, यह व्यक्ति के लिंग के समान है, ये भी गलत है आपका। यह एक सामाजिक संरचना है, ये सही है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका 13 का।
ठीक है, लैंगिक के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह एक सामाजिक संरचना है, अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है। ठीक है, देखिए सभी प्रश्नों को ध्यान से पढ़िएगा और आपसे रिक्वेस्ट है इस क्लास को इस तरह से शेयर बटन बना होगा, इस पर क्लिक करके जरूर शेयर करिएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर चौदह आपका पूछा है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लैंगिक भेदभाव को दर्शाता है? दो कथन आपके दिए हैं। पहला भैया, एक परिवार में एक लड़की एक प्रोजेक्ट करने के लिए अपने दोस्त के घर जाना चाहती है, ठीक है, उसे या तो अनुमति नहीं है या शाम होने से पहले वापस आने के लिए कहा जाता है। तो ये करेक्ट है आपका, ठीक है, यह आपके लैंगिक भेदभाव को दर्शाता है। दूसरा क्या है, लड़के तथा लड़कियों के लिए अलग-अलग शौचालय की व्यवस्था करना है, यह लैंगिक भेदभाव को नहीं दर्शाता है। ठीक है, तो लैंगिक भेदभाव को कौन दर्शा रहा है? ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट है। ठीक है, केवल एक आपका लैंगिक भेदभाव को दर्शाता है। अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न नंबर पंद्रह है, अखिल भारतीय महिला सम्मेलन ए I W C उन्नीस सौ सत्ताईस में शुरू किया गया था। किसके लिए भैया? महिलाओं की शिक्षा को बढ़ा बढ़ावा देने के लिए, या फिर विधायिका में महिलाओं की हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए, या फिर महिलाओं के रोजगार में वृद्धि के लिए, या फिर महिलाओं के मतदान अधिकार के लिए अभियान के लिए। तो बिल्कुल करेक्ट है आपका ऑप्शन नंबर ए वाला। ठीक है, महिलाओं की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अखिल भारतीय महिला सम्मेलन उन्नीस सौ सत्ताईस में शुरू किया गया था। ठीक है, आपके एग्जाम में यह भी पूछता है अखिल भारतीय महिला सम्मेलन कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ सत्ताईस में। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ए I W C का अखिल भारतीय महिला सम्मेलन। अच्छा, इंग्लिश में भी बता दीजिए सर, इंग्लिश में भी बता देंगे। देखिए की पॉइंट्स को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। देखिए अखिल भारतीय महिला सम्मेलन A I W C all India women's conference की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी। यह भारत का सबसे पुराना महिला संगठन है। इसकी स्थापना मार्गरेट कजिन्स ने की थी। ए I W C का मकसद क्या भैया? भैया महिलाओं के अधिकारों की वकालत करना, अनिवार्य शिक्षा को बढ़ावा देना और महिलाओं और बच्चों के लिए शैक्षिक प्रयासों में सुधार करना। ठीक है, प्रश्न नंबर सोलह क्या है आपका? अखिल भारतीय महिला सम्मेलन कब शुरू हुआ था? देखिए अभी अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया, ठीक है, उन्नीस सौ सत्ताईस में अखिल भारतीय महिला सम्मेलन शुरू हुआ था। अगला प्रश्न क्या है? सत्रह नंबर प्रश्न है, चिपको आंदोलन किस स्थान से शुरू किया गया था? चिपको आंदोलन गढ़वाल हिमालय से शुरू किया गया था। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर अठारह क्या है? चिपको आंदोलन आंदोलन था, यानी चिपको आंदोलन कैसा आंदोलन था भैया? जो चिपको आंदोलन था वन संरक्षण आंदोलन था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है? पारिस्थितिकी अस्थायी अर्थव्यवस्था, यह कथन है स्लोगन का, ब्राउन का, मैकाइवर का या फिर सभी का। तो पारिस्थितिकी अस्थायी अर्थव्यवस्था है, यह स्लोगन ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न क्या भैया? प्रश्न नंबर बीस आपका पूछा है, वर्ष 1917 में बनी भारतीय महिला संस्था की पहली अध्यक्ष कौन थी? Madam Blavatsky, Annie Besant, Sarojini Naidu या फिर अरुण आसिफ अली। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, एनी बेसेंट। ठीक है, 1917 में बनी भारतीय महिला संस्था की पहली अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। प्रश्न नंबर इक्कीस क्या है? भारतीय महिला संघ की स्थापना कब हुई थी? भारतीय महिला संघ की स्थापना 1917 में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर बाईस क्या है? सब्जेक्शन ऑफ वोमैन किसकी रचना है? मैरी वोलस्टोनक्राफ्ट की, फोरमैन की, एल्विन रेड की या फिर जॉन स्टुअर्ट मिल की। बहुत ही शानदार प्रश्न है साथियों, जॉन स्टुअर्ट मिल की है। ठीक है, यह प्रश्न पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी, ये आएगा जरूर। ठीक है, सब्जेक्शन ऑफ वोमेन किसकी रचना है? जॉन स्टुअर्ट मिल की। अच्छा, इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ था यह भी पूछता है, तो ध्यान रखिएगा, की पॉइंट्स में ध्यान रखेंगे। ठीक है, द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन एक ब्रिटिश दार्शनिक, राजनीतिक अर्थशास्त्री और महिलाओं के अधिकारों के समर्थक जॉन स्टुअर्ट मिल द्वारा लिखी गई पुस्तक है। ठीक है, अच्छा, यह पुस्तक कब प्रकाशित हुई थी? पहली बार अठारह सौ उनहत्तर में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, और नारीवाद के इतिहास में मूलभूत पाठों में से एक है ये। ठीक है, यह पुस्तक ध्यान रखेंगे। देखिए प्रकाशन वर्ष पूछता जरूर है, मैंने फिफ्थ सेमेस्टर में भी आपको पढ़ाया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अच्छा, इस किताब का हिंदी अनुवाद शिव नारायण द्विवेदी ने किया था। ठीक है, इसका प्रकाशन 1917 में कोलकाता के हरिदास एंड कंपनी ने किया था। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा भारत में, ठीक है, भारत में ये जो पुस्तक है आपकी द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन, ठीक है, ये जो पुस्तक है आपकी जो मैंने अभी ऊपर आपको पढ़ाया है, सब्जेक्शन ऑफ वुमेन या फिर सब्जेक्शन ऑफ द वुमेन, ठीक है, दोनों एक ही होता है, डिफरेंस कोई नहीं होता है। इस पुस्तक को भारत में किसने हिंदी में अनुवाद कराया था भैया? शिव नारायण द्विवेदी जी ने। ठीक है, अच्छा, तो भारत में इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ था? 1917 में। कहाँ हुआ था? कोलकाता में। किस कंपनी ने किया था? हरिदास एंड कंपनी ने। ठीक है, चलिए तेईस नंबर प्रश्न क्या है आपका? यह कथन किसका है बताइए। यह किसने कहा था कि महिलाएं पूरी तरह से अपनी योग्यता का एहसास नहीं कर सकती थीं क्योंकि उन्हें शिक्षा से वंचित और घरेलू क्षेत्र तक ही सीमित रखा जाता था। यह किसने कहा था भैया? तो मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट ने कहा था। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। देखिए बहुत ही शानदार ये प्रश्न है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
प्रश्न नंबर 24 क्या है भैया? Early essays on marriage and divorce किसकी रचना है? तो हैरियट टेलर और जॉन स्टुअर्ट मिल, इन दोनों ने मिलकर लिखा था भैया, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। अच्छा, इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ था? Early essays on the marriage and divorce, इस पुस्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ बत्तीस, सॉरी अठारह सौ बत्तीस है, ठीक है। 19वीं शताब्दी में उदारवादी नारीवादियों के रूप में हैरियट टेलर और जॉन स्टुअर्ट मिल ने 1832 में early essays on the divorce नाम की पुस्तक का सहलेखन किया, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर 25 आपका पूछा साथियों, एनफ्रांचिसमेंट ऑफ वोमेन किसकी रचना है? हैरियट टेलर की, जॉन स्टुअर्ट मिल की, मैरी वुलस्टोनक्राफ्ट की या फिर कार्ल मार्क्स की। बहुत ही शानदार प्रश्न है, तो हैरियट टेलर की यह रचना है, ठीक है। अच्छा, हैरियट टेलर ने इस पुस्तक को कब लिखा था? अठारह सौ इक्यावन में, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे भैया क्या है। प्रश्न नंबर 26 आपका इसमें पूछा है, मैं इसमें थोड़ा चेंज करूंगा, मुझे एक सेकंड का समय दीजिए, बस हो गया। चलिए, जॉन स्टुअर्ट मिल ने सब्जेक्शन ऑफ वोमेन पुस्तक कब लिखी? अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया था, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अठारह सौ उनहत्तर में जॉन स्टुअर्ट मिल ने सब्जेक्शन ऑफ वुमेन पुस्तक लिखी थी, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 27 क्या है, हैरियट टेलर ने एनफ्रांचिसमेंट ऑफ वोमेन की रचना कब की? अभी मैंने ऊपर आपको तुरंत पढ़ाया है अठारह सौ इक्यावन में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखिए इसी तरह से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे सभी प्रश्नों को। प्रश्न नंबर 28 क्या है, यह किसका मानना था कि लैंगिक न्याय लाने के लिए महिलाओं को पुरुषों के समान शिक्षा के अलावा राजनीतिक और आर्थिक अवसर भी उपलब्ध होने चाहिए? किसका मानना था भैया? तो हैरियट टेलर का मानना था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 29 क्या है, श्रम के लैंगिक विभाजन का मूल कारण या फिर आधार है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न आएगा, 100% गारंटी है, ठीक है। श्रम के लैंगिक विभाजन का मूल कारण या फिर मूल आधार क्या था भैया? तो जैविक संरचना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर 30 क्या है, लिंग वर्ग संबंध व्याख्या करता है। लिंग वर्ग जो संबंध है किसका व्याख्या करता है भैया? पुरुष व स्त्री में असमानता का, या फिर पुरुष शक्ति व स्त्री शक्ति के मध्य संबंध का, या फिर पुरुष शक्ति व स्त्री शक्ति की प्र-, प्र-, प्रबलता का, या फिर सभी पर। तो जो लिंग वर्ग संबंध व्याख्या करता है पुरुष शक्ति व स्त्री शक्ति के मध्य संबंध पर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर इकतीस क्या है? ट्रांसजेंडर का अर्थ है पुरुष, स्त्री या फिर तीसरा लिंग वर्ग होता है। तो आप सभी लोग जानते हैं तीसरा लिंग वर्ग होता है ट्रांसजेंडर। अच्छा, ट्रांसजेंडर क्या होता है यह भी आपके एग्जाम में पूछेगा तो ध्यान रखेंगे भैया, ठीक है। देखिए मैं बता रहा हूँ, ट्रांसजेंडर शब्द का मतलब अपने जन्म के समय तय किए गए लिंग के लिंग से असंगतता का अनुभव करना। ट्रांसजेंडर शब्द में non binary, agender, gender gender queer, ठीक है, जेंडर क्वीर और कई पहचानें शामिल होती हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जेंडर जो ट्रांसजेंडर होते हैं, ठीक है, ट्रांसजेंडर लोगों में कुछ ऐसे भी होते हैं जो किसी खास लिंग से जुड़े पहचान नहीं बनाते। उदाहरण के लिए जैसे देखिए, उनकी लिंग पहचान में महिला और पुरुष दोनों तत्व शामिल हो सकते हैं, ठीक है, या हो सकता है कि वे किसी भी लिंग के समान महसूस न करें। ऐसे ट्रांसजेंडर लोगों को अक्सर गैर बाइनरी के रूप में वर्णित किया जाता है, ठीक है। अच्छा, आगे ध्यान रखेंगे, ट्रांसजेंडर का विपरीत शब्द क्या होता है? सीजेंडर। सीजेंडर ऐसे व्यक्तियों का वर्णन करता है जिनका लिंग पहचान उनके निर्धारित लिंग से मेल खाती है, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछेगा कि ट्रांसजेंडर जो होता है, मतलब जो सी जेंडर होता है वो क्या है, ठीक है, सी जेंडर क्या होता है, तो जब आप पढ़े रहेंगे तभी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, ऐसे व्यक्तियों का वर्णन करता है जिनकी लिंग पहचान उनके निर्धारित लिंग से मेल खाती है, ठीक है। आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछेगा, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर बत्तीस क्या है भैया? नारीवाद के सिद्धांत दिए गए कार्ल मार्क्स द्वारा, काम्टे द्वारा, वेबर द्वारा या दुर्खिम द्वारा। तो नारीवाद का जो सिद्धांत है यह कार्ल मार्क्स द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। की पॉइंट्स क्या है? की पॉइंट्स ध्यान में रखेंगे। भारत में नारीवाद का जनक कौन है? आपके एग्जाम में पूछेगा कि भारत में नारीवाद का जनक कौन है भैया? ताराबाई शिंदे, ठीक है। ये कार्यकर्ता उन लेख लेखन भी करते थे, ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। जिनका लिखा पुरुष स्त्री तुलना ये लिखे थे, ठीक है, पुरुष स्त्री तुलना किसने लिखा था? ताराबाई शिंदे ने। आधुनिक भारतीय नारीवाद का पहला लेख माना जाता है स्त्री पुरुष तुलना को, ठीक है। अच्छा, इसमें अगला प्रश्न आपसे कैसे पूछेगा, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखिए नारीवाद कितने प्रकार के होते हैं? नारीवाद पांच प्रकार के होते हैं भैया। कौन कौन से? पहला है उदार नारीवाद, दूसरा है आपका कट्टरपंथी नारीवाद, तीसरा है आपका मार्क्सवादी या फिर समाजवादी नारीवाद, चौथा है उत्तर आधुनिक या फिर उत्तर संरचनावादी नारीवाद, पांचवा है बहुजातीय नारीवाद, ठीक है। अच्छा, अगला प्रश्न आपसे पूछेगा नारीवाद शब्द किसने गढ़ा? यह भी आपके एग्जाम में पूछेगा तो ध्यान ध्यान रखिएगा। नारीवाद शब्द पहली बार अठारह सौ सैंतीस में फ्रांसीसी दार्शनिक चार्ल्स फूरियर द्वारा गढ़ा गया था। यह मूल रूप से स्त्री गुणों या चरित्र को संदर्भित करता है, लेकिन उस अर्थ का अब उपयोग नहीं किया जाता है। ठीक है, प्रेजेंट टाइम में अब उस अर्थ का उपयोग नहीं किया जाता है, लेकिन याद रखिएगा नारीवाद शब्द को किसने गढ़ा था, कब गढ़ा था। ठीक है, मैंने पढ़ा दिया आपको, ध्यान रखेंगे सभी। देखिए PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर तैंतीस क्या है, लिंग भेदभाव क्या है? व्यवहारिक अधीनता है, निष्कासन है, अप्रतिभागी है या उपरोक्त सभी। तो लिंग जो भेदभाव होता है लिंग का, ये सभी होता है। ठीक है, व्यवहारिक अधीनता, निष्कासन, अप्रतिभागिता, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। उपरोक्त सभी क्या है, लिंग भेदभाव है। अच्छा, लिंग भेदभाव का मतलब क्या होता है? देखिए, लिंग भेदभाव का मतलब है लिंग के आधार पर किसी के साथ असमान या नुकसानदेह व्यवहार करना, या किसी के लिंग, लिंग पहचान या लिंग अभिव्यक्ति के आधार पर उत्पीड़न या और भेदभाव भी हो सकता है। ठीक है, लिंग भेदभाव लड़कियों, लड़कों, महिलाओं और पुरुषों के लिए उनके पूर्ण और समान मानवाधिकारों को पहचानने, आनंद लेने के प्रयोग करने में बाधा उत्पन्न करते हैं। ठीक है, वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2023 में भारत 146 देशों में 127वें स्थान पर रहा। ठीक है, इसे बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर आपका 34 पूछा है, लिंग अनुपात का अभिप्राय है 1000 पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अच्छा, ये क्या होता है, ध्यान रखेंगे, लिंग अनुपात क्या होता है। लिंग अनुपात का मतलब है किसी जनसंख्या में पुरुषों और महिलाओं का अनुपात, इसे प्रति 100 महिलाओं पर पुरुषों की संख्या के जरिए दर्शाया जाता है। इसे प्रति 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या के तौर पर भी समझा जा सकता है। ठीक है, 2011 की जनगणना के मुताबिक भारत में जनसंख्या अनुपात प्रति हजार पुरुषों पर 940 महिलाएं हैं। ठीक है, ये इस बात को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अगला प्रश्न क्या है आपका, प्रश्न नंबर 35 है, किन परिवारों में आज भी लड़कियों की स्थिति बेहतर नहीं है? तो गरीब परिवारों में भैया। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 36 क्या है, सती प्रथा पर रोक लगा दी गई, कब लगा दी गई थी भैया? तो अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर रोक लगा दी गई। अच्छा, कब लगा दी गई, डेट भी याद रखिएगा। ठीक है, सती प्रथा पर रोक लगाने का कानून 4 दिसंबर अठारह सौ उनतीस को तत्कालीन ब्रिटिश भारत के governor general Lord William Bentinck ने पास किया था। इस कानून के जरिए पूरे ब्रिटिश भारत में सती प्रथा पर रोक लगा दी गई। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 37 क्या है, सैंतीस नंबर प्रश्न है, विधवा विवाह की अनुमति का कानून किसके प्रयास से पास हुआ?
ईश्वर चंद्र विद्यासागर के अनुमति से, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। की पॉइंट्स ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन के पीछे पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयास थे। इस अधिनियम का मसौदा लॉर्ड डलहौजी ने तैयार किया था और इसे लॉर्ड कैनिंग ने पास किया था। 16 जुलाई अठारह सौ छप्पन को इस अधिनियम को पारित किया गया था। अगला प्रश्न क्या है भैया? अड़तीस नंबर प्रश्न है, विधवा विवाह की अनुमति का कानून, यहाँ कानून रहेगा, ठीक है, कानून पास हुआ, कब पास हुआ? 1828 में, अठारह सौ छप्पन, अठारह सौ इक्यानवे में, अठारह सौ उनतीस में। तो विधवा विवाह की अनुमति का जो कानून पास हुआ था अठारह सौ छप्पन में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अच्छा, ध्यान रखेंगे, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 16 जुलाई अठारह सौ छप्पन को पारित किया गया था। इस अधिनियम ने ब्रिटिश शासन के तहत भारत में विधवाओं के पुनर्विवाह को वैध बना दिया। लॉर्ड डलहौजी ने इस अधिनियम का मसौदा तैयार किया था और लॉर्ड कैनिंग ने इसे पारित किया था। अच्छा, हिंदू विधवा पुनर्विवाह क्या है? जैसे मान लीजिए जिनके पति मर जाते थे, ठीक है, वो शादी नहीं करती थी, ठीक है, तो उनको दोबारा शादी करने का भी प्रावधान लाया गया था, ठीक है। 16 जुलाई अठारह सौ छप्पन को पारित किया गया था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है? प्रश्न नंबर आपका थर्टी नाइन है साथियों। वर्ष 2011 से लेकर के 2019 के बीच ग्रामीण क्षेत्रों में कार्यस्थलों पर महिलाओं की भागीदारी 35.8 परसेंट से घटकर कितनी हो गई है? 26.4 परसेंट हो गई है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका, ठीक है। चलिए, अच्छा, इसमें जो अ, महिलाएँ हैं, ठीक है, कृषि क्षेत्र में अधिकतर महिलाएँ काम करती हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चालीस नंबर प्रश्न क्या है? कृषि क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी लगभग है कितना प्रतिशत है भैया? साठ परसेंट, पचहत्तर, अस्सी परसेंट या पैंसठ परसेंट? तो लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट महिलाओं की भागीदारी होती है कृषि क्षेत्र में, ठीक है। कैसे, चलिए बताते हैं। देखिए की पॉइंट्स को मिस मत करिएगा, ध्यान दीजिएगा। कृषि क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी लगभग सेवेंटी फाइव फीसदी है। आर्थिक रूप से सक्रिय अस्सी फीसदी महिलाएँ कृषि क्षेत्र में काम करती हैं। इनमें से करीब तैंतीस फीसदी महिलाएँ मजदूरों के तौर पर और अड़तालीस फीसदी स्वनियोजन किसान के तौर पर काम करती हैं। ऐसी महिलाओं को मेरा सत्संग नमन है भाइयों। देखिए एन एस एस ओ की रिपोर्ट के मुताबिक भारत में करीब अट्ठारह फीसदी खेतिहर परिवारों का नेतृत्व महिलाएँ करती हैं, ठीक है। देखिए महिलाओं की सबसे ज़्यादा भागीदारी धान की फसल में होती है, ठीक है। धान की फसल में महिलाओं की भागीदारी seventy eight percent one eight फीसदी है, यानी अठहत्तर दशमलव एक आठ परसेंट है, ठीक है। इसके बाद गेहूं में बारह दशमलव सात छः परसेंट, मटर में तीन दशमलव दो दो प्रतिशत और उड़द, उड़द मतलब एक दाल होता है, उड़द की दाल होती है, ठीक है, दो दशमलव चार एक परसेंट होता है में, इन सभी में महिलाओं की भागीदारी होती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इस जो यहाँ पर जो नोट्स है इसे पॉइंट, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखेंगे, ठीक है।
चलिए प्रश्न नंबर 41 क्या है भैया, विनिर्माण क्षेत्र में महिला श्रमिकों की भागीदारी लगभग कितनी प्रतिशत है? तो 14% है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे क्या है, प्रश्न नंबर 42 है, मी टू अभियान कब चलाया गया? 2017, 2019, 2020 या 2021 में? मी टू अभियान 2017 में चलाया गया था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अच्छा, मी टू अभियान क्या है सर, ये भी बता दीजिए। चलिए बताते हैं। देखिए, यौन हिंसा के खिलाफ हैशटैग मी टू अभियान 15 अक्टूबर 2017 को शुरू हुआ था। अमेरिकी अभिनेत्री एलिसा मिलानो ने अक्टूबर 2017 में एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने यौन हमले और उत्पीड़न की बात सामने रखी थी। इस ट्वीट के साथ उन्होंने मी टू शब्द का इस्तेमाल किया था। एलिसा का यह ट्वीट इतना वायरल हुआ था कि पूरे दिन यानी एक दिन होते होते मी टू हैशटैग के साथ 2 लाख से ज़्यादा ट्वीट किए जा चुके थे। यह अभियान दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी पहुंचा था। ठीक है, ध्यान रखेंगे सभी जो मैंने पॉइंट्स बताए हैं। तिरालीस नंबर प्रश्न है, रेल यात्रा के दौरान महिला सुरक्षा के प्रयासों को मजबूत करने और महिलाओं में सुरक्षा की भावना को जगाने के लिए रेलवे सुरक्षा द्वारा ये रेलवे सुरक्षा बल द्वारा चलाया गया अभियान है। बताइए, मी टू अभियान, मेरी सहेली या फिर दोनों? तो मेरी सहेली, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। की पॉइंट्स है आपका, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए ऑपरेशन महिला सुरक्षा और मेरी सहेली जैसी पहल शुरू की है। ऑपरेशन महिला सुरक्षा 3 से 31 मई 2022 तक चला था। मेरी सहेली पहल का मकसद ट्रेन में यात्रा करने वाली महिलाओं, महिला यात्रियों को स्टेशन से गंतव्य तक की पूरी यात्रा के दौरान सुरक्षा प्रदान करना था। ठीक है, प्रश्न नंबर 44 क्या है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 का विस्तार है, तो संपूर्ण भारत में विस्तार है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 45 क्या है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 प्रवृत्त है 26 अक्टूबर 2006 से। ठीक है, 26 अक्टूबर 2006 को। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर 46 क्या है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 का उद्देश्य है, तो परिवार में रहने वाली महिलाओं के साथ होने वाली घरेलू हिंसा से रक्षा करना। ठीक है, महिलाओं को संविधान के तहत गारंटीकृत अधिकारों को अधिक प्रभावी संरक्षण प्रदान करना। पारिवारिक हिंसा का शिकार, जो पारिवारिक हिंसा की शिकार होती थी महिलाएं, उनको संवैधानिक अधिकारों की गारंटी प्रदान करना। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
प्रश्न नंबर 47 क्या है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 पारित हुआ था। देखिए, पारित होना और लागू होना दोनों में अंतर होता है, ठीक है। तो पारित हुआ था तेरह नौ दो हज़ार पाँच को, ठीक है। लागू कब हुआ था ये भी देख लीजिए। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम वर्ष दो हज़ार पाँच में पारित हुआ, छब्बीस दस दो हज़ार छः से देश भर में लागू किया गया था, ठीक है। आपके एग्जाम में पूछता है पारित कब हुआ और लागू कब हुआ, दोनों अलग प्रश्न होते हैं, ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर अड़तालीस क्या होता है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 के अनुसार अभिरक्षा आदेश से अभिप्रेत है, तो धारा इक्कीस के अनुसार मंजूर किया गया कोई आदेश, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन क्या है भैया? प्रश्न नंबर फोर्टी नाइन पूछा आपका, कौन सा अनुच्छेद महिलाओं को कानून के समक्ष समानता का अधिकार देता है? अनुच्छेद चौदह देता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। की पॉइंट्स ध्यान रखिएगा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह महिलाओं को कानून के समक्ष समानता का अधिकार देता है। यह अनुच्छेद भारत के क्षेत्र राज्य में मौजूद किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष समानता और कानून के समान संरक्षण से वंचित नहीं करता है। अनुच्छेद पंद्रह धर्म, नस्ल, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव के निषेध के बारे में बात करता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न क्या है आपका? प्रश्न नंबर पचास है, कौन सा अनुच्छेद व्यक्तित्व स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करता है? तो अनुच्छेद इक्कीस, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। की पॉइंट्स है आपका, अनुच्छेद इक्कीस दो अधिकार प्रदान करता है, कौन कौन सा? जीवन का अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार। भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्कीस व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करता है। यह अनुच्छेद कहता है कि कोई भी व्यक्ति कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा अपने जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं होगा। यह अधिकार नागरिक और गैर नागरिक दोनों के लिए उपलब्ध होते हैं, ठीक है। दोस्तों उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, ठीक है। जो मैंने आपको जिम्मेदारी दी है इस क्लास को शेयर करने की, उसे शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट क्लास में, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।